तीसरा बुले मुझी डोक्टर बनना है, टर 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 करते रहे थे, टर बनना है, टर डोक्टर एक हजार डोक्टर तो अभी कोराना की डबल वेक्षिन लगाने के बाद मर गए कल क्या समाचार है जिस एलोपेथी वाले आपने आपको जो सूपर साइंस बोलने वाले हैं, कि गजब का तमाशा है, एलोपेथी एक ऐसी स्टूपिड और दिवालिया साइंस है एलोपेथी को स्टूपिड साइंस बताकर लाला राम देव, ओ माफ कीजिएगा, बाबा राम देव बुरी तरह गिर गए हैं, नमस्कार आदाब, मैं हूँ आमित सैफी और आप देख रहे हैं, टाइम 24 निउज योग गुरू राम देव ने ये बात वाटसेप पर फॉरवर्ड किये, एक मैसिज का हवाला देते हुए, हाल ही मैं अपने बयान में कही थी जिसके बाद उनके बयान का वीडियो सोशल मीडिया पर तेदी से वाइरल हुआ, और फिर सोशल मीडिया पर कई गुट बन गए, कोई लाला माख कीजिएगा, बाबा राम देव के समर्थन में तो कोई उनके द्वारा दिये गए बयान की जम कर आलोचन करता नजर आया मगर कि आप जानते हैं कि एलोपेथी को स्टूपिड साइंस कहने वाले राम देव को खुद भी एलोपेथी साइंस और अस्पताल का सहारा लेना पड़ गया था अगर आप नहीं जानते तो हम बता देते हैं आपको मगर उससे पहले अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे और हमारी इस करांती में शामिल होने के लिए तुरंत वीडियो के लिंक को दोस्त रिस्तिद काफी नजाराई आगे केंद्रे मस्वास्त मंत्री डॉक्टर हर्श वर्दन ने भी रामदेव के बयान पर सवाल उठा दिये दवाब बना तो योग गुरू ने गलती मान ली और आयूरवेद के सर्वे सर्वाने अपनी टिपड़ी वापस लेकर मामला शांत कर लिया रामदेव भी तब मुखर होकर मोर्चा खोल रहे थे वह दिल्ली के रामदेव मैदान में अंशन पर बैठ गए थे चार जून 2011 की शाम ततकारीन केंद्रे मंत्री कपिल सिब्बल ने दावा किया कि उन्हें अंशन खतम करने से जुड़ी रामदेव की चिठ्ठी मिली थी ह हाला कि योग गुरू ने उनके दावे को जूटा करार दिया थके रामदेव रात को नीद ले रहे थे था भी वहाँ पुलिस पहुची जिसके बाद वहां हंगाम खड़ा हो गया था बावा कुछी देर बाद मंच पर आये और स्टेज से अचानक कूद पड़े इस बीच आसू गैस के गोले भी दागे गए थे जनसत्ता वेब साइट से ली गई जानकारी के अनुसार सलवार कमीज में रामदेव नई दिल्ली से निकले थे तो पुलिस ने पकड़ लिया और वहां से देहरदून भेज दिया हाला कि वहव वहां भी अंचन पर अड़े रहे थे परियोग गुरू की जिद की वजह से उनका स्वास्थ गड़ बढ़ा गया साइट से मिली जानकारी के अनुसार उन्हें देहरदून के जॉली ग्रांट अस्पताल में शिफ्ट किया गया रामदेव को उस दोरान बीपी की दिक्कत हुई थी साथ ही उनका करीब 5 किलो वज जहां उन्हें रखा गया था सेलाइन के साथ विटामिल्स दिये गए थे यही नहीं 23 अगस्त 2019 को बाल कृष्ण की अचानक तबियत बिगड़ गए थी बताया गया था कि वह बेहोश हो गए थे आनन्फानान में उन्हें पतंजली योग पीट के नस्दीक एक अस्पताल ल पर नुरो को ध्यान में रखते हुए उन्हें एम्स रेफर किया गया था बाद मेरे शिकेस स्थित एम्स ले जाया गया था जहां उनका इलाज हुआ था इस दौरान कुछ मीडिया रिपोर्ट में बताया गया था कि उनहें दिल का दौरा पढ़ा वैसे रामदेव के प्रवक्ता S.K. 13 वाला ने पत्रकारों से तब कहा था कि चिंता की बात नहीं है आचर्य बालकृष्ण की हालत इस्थिर है यानि मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि हालत बिगडने पर बाबारामदेव और बालकृष्ण को खुद एलोपेती और अस्पतालों क सहारा लेना पड़ा था दोस्तों आपकी इस पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं मुझे दीजे इजाज़त मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार आदाव